इस समय हम नीमच कर्शी उपंज मेंडी के लैसुन में वंडी में मौझूद है और पिछले कई दिनों में अब लैसुन के दामों में गिरावट आ रही हैं लगातार दाम नीचे जा रहे हैं और इसके चलते कुछ किसान निराश हताज भी है हाला कि जो लैसुन लाने का सिल्सना मंडी में बदस्तूर जा रही है आज भी बड़ी मात्रा में मंडी में लेकर किसान आया है और ऐसे ही एक किसान जिनकी अभी उपद जो है नो हजार के सम्थिंग गई नो हजार सेसुर रुपे किलो यह जेटू वेराइटी की लैसन लैसुन है आप देख सकते हो यह मिक्स है फुल मिला के मीडियम मिक्स इसमें छोटे बड़े सब्तरे के हैं लैसुन के दांब अब मेरे साथ किसान हैं कहां से आए हैं क्या ना मिया मनिश पाटिदार बडगारा कहां आता है यह कानवन से अंदर उज्जेंजिले में यह जो आए हो आपको दाम क्या मिला इसका अच्छा नहीं मिला तोड़ा कितने कितनी उम्मीद थिया दस हजार से उपर सम्चिं अभ इस बाहु से तो एक चीज है कि जो उज्जेन और आसपास की जो किसान लोग यहां आते हैं आम तरु पर उनका कहना बहुत अच्छे दाम मिलते तो फिर ऐसा क्यों होगा और कल भी देखा परतो भी देखना में यह तो पहले भी आ चुका था यही माल तो यह पहले 14,000 विक यह कल माल 12 के लगबग विक्टा और आज यह दस के अंदर विका नो 600 चला गया तो कुल मिला के जो लगातार दाम गिरते जा रहे हैं पिछले 10-15 दिनों की बात करें तो आधे दाम रेक है कुछ-कुछ तो ऐसे होगे का आधे से कम दाम जाए तो इस से थोड़े किसानों मे यह उपज बेचने के लिए मजबूर है कि नीमच कशी उपजी में अंडी की जो लैसुन मंडी है उसमें एक और किसान है वह भी अपनी उपज लेके आया है बाओ जी नाम बताइए पिलता अमरतलाल कोठारी बटगारा अच्छा यह चीज बताइए कि यह जो लैसून है इसका भाव कुछ दिन पहले 14-15 रुपे एक दो दिन पहले की बात है और आज यह बारा गई है तो यह फड़े से निराज दिखाई दे रहे है किसान देखिए इनके हाथ में भी है थोड़ा पास आके दिखा लेंगे इस तरह की लसून है मीडियम साइज की है और देसी वर अब वापत लाएंगे की रोगेंगे लाएंगे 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 अच्छा हमारे पास वाली मंडी में बेचेंगे इधर लाने से कुछ भी फाइदा नहीं बदनावर बेचेंगे हैं बदनावर ही मांग ली थी 13,000 तो मतलब यहां के 12,000 बारा जार 600 बी किराय भी लग लातार उपज के दामों में गिरावट आ रही है लहसुन के दामों में उससे किसान निराश है और यह निराशा अब उनके चेहरें के साथ साथ उनके जो वहवार में भी दिखाई दे रहे हैं क्योंकि वो अब इस यहां उपज लाने को